और जिस तरह से हमने दिखाया कि ऐसे में झारखंड में पूरी तरह से पान मसाला पे प्रतिबंध लगा दिया गया है, गुटखे पे पहले से ही प्रतिबंध लगा हुआ था। इस पर ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता अंजनी हमारे साथ बने हुए हैं, उनके पास चलते हैं। अंजनी, हमने देखा कि पान मसाला पर प्रतिबंध लगाने वाला तीसरा राज्य बन चुका है झारखंड। गुटखे पे पहले से ही यहाँ पर प्रतिबंध लगाया गया था, लेकिन अब क्या लगता है कि जो हमने कुछ दिनों पहले एक रिपोर्ट दिखाई थी कि चोरी छिपे भी धड़ल्ले से इन सब चीजों की बिक्री हो रही थी, लेकिन अब पूरी तरह से प्रतिबंध लग गए हैं पान मसाले पर भी।
देखिए, News11 का अपना एक सामाजिक दायित्व भी है और जिस तरह से लॉकडाउन की अवधि में धड़ल्ले से गुटखा की जो बिक्री हो रही थी और काला बाजारी हो रही थी, उस पर News11 ने एक मुहिम चलाकर जो है तमाम खबरों को, तमाम जो खुलासे किए थे, उसके बाद राज्य सरकार जो है में जरूर एक हड़कंप मचा और उसके बाद ये जरूर निर्णय लिया गया कि एक, एक साल के लिए जो है इन चीज़ों पे पूरी तरह से बैंड होगा। तो 11 जो तंबा, तंबाकू और गुटखा के जो 11 उत्पाद हैं उस पे पूरी तरह से बंद होगा। तो ऐसे ये पूरे भारत में ये तीसरा राज्य है जहां पूर्ण रूप से प्रतिबंध किया गया है। तो देखिए, अभी लॉकडाउन का वक्त है और ऐसे समय में जो है जो कोरोना वायरस का जो संक्रमण है वो काफ़ी तेज़ी से फैलता है। अमिता, लोग जो है गुटखा खाकर इधर उधर थूका करते थे, तो वैसे में संक्रमण बढ़ने का खतरा काफ़ी बढ़ जाता था और इसको भी देखते हुए जो है सरकार ने ये फैसला लिया कि जब इसके प्रतिबंध लगाने के पहले ही फैसला लिया था कि आप सड़कों पे इधर उधर नहीं थूकेंगे, यदि कोई थूकते हुए पाया जाता है तो उसे, उसे जो है छः महीने की सजा हो सकती है। तो ये इस परिप्रेक्ष्य में भी यदि हम देखेंगे तो सरकार का एक बड़ा फैसला है और पूरे झारखंड में जो है करोड़ों रुपए का जो है इन चीज़ों की बिक्री है और ऐसे में एक बड़ा बाजार है। झारखंड में इसकी बिक्री होती है, बिहार में होती है और कई राज्यों में भी इसकी बिक्री होती थी, लेकिन पूरे भारत में ये तीसरा राज्य झारखंड बना जो पूर्ण रूप से इसे प्रतिबंध किया गया है। देखिए, इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि 2006 का जो खाद्य अधिनियम है उसमें खाद्य सुरक्षा अधिनियम को यदि देखेंगे तो उसमें उसके अनुसार जो है इन, इन सब उत्पादों में जो है जो मैग्नी कार्बोनेट मैग्नीशियम का जो प्रतिशत है वो ज़्यादा पाया गया था। लगभग 40 से 45 सैंपल कलेक्ट किए गए थे और जांच के बाद सरकार ने ये पाया कि ये जो है स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है और इस संक्रमण के काल के लिए भी ये खतरे की घंटी होगी। तो यही तम, तमाम चीज़ों को लेकर प्रतिबंध लगाया गया है और एक अच्छा एक अच्छी पहल मानी जा सकती है। ऐसे देखिए, जब से लॉकडाउन लगा है अमिता, तो पूरे प्रदेश, पूरे देश में ग्यारह ऐसे राज्य हैं जहां इन चीज़ों को लेकर टेम्प्रोरी प्रतिबंध लगाया गया था, लेकिन झारखंड जो है ये तीसरा प्रदेश है जहां पूर्ण रूप से प्रतिबंध होगा। तो अब ऐसे पान की दुकानें तो तमाम दुकानें बंद हैं, लेकिन इन सब चीज़ों की भी जो है जो कालाबाजारी हो रही थी, अब इस पे रोक लगेगी और कहीं ना कहीं राज्य में जो संक्रमण का खतरा फैलने फैल सकता था इधर उधर थूकने से, उन चीज़ों पे लगाम जरूर लगेगा। ये सरकार का एक बड़ा स्टेप है। लेकिन इस इसके बाद इसके साथ साथ एक बात और भी मतलब इस इन इस परिप्रेक्ष्य में कहा जा सकता है, पूर्ण प्रतिबंध जरूर आपने लगाया है, लेकिन इस पे भी जो है लगातार पैनी नज़र रखनी होगी। जिस तरह से बिहार में शराब बेचना पूरी तरह से प्रतिबंध है, जैसा लोग बताते हैं कि वहाँ जितना महंगी दामों पे जो है शराबें अभी भी अवेलेबल होती हैं, तो इन चीज़ों को लेकर सरकार को जो है पुलिस प्रशासन को और जो स्वास्थ्य महकमा है उसको इन चीज़ों को लेकर और गंभीर होना होगा और सख्ती से पेश आने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ऐसे में हम ज़रूर कह सकते हैं सरकार ने जो फैसला लिया है एक बड़ा फैसला है और इस फैसले में यदि हम ये बात ज़रूर कह सकते हैं कि इन तमाम चीज़ों को लेकर News11 ने एक बड़ा खुलासा किया था और उसका असर जो है ज़रूर पड़ा, जिस पे सरकार को जो है फैसला लेना पड़ा।